नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्यपाल ने आरक्षण बिल को दी मंजूरी। छठ घाटों की तैयारी को लेकर DM ने दी जानकारी। Land for Job scam में अब रेलवे के 50 कर्मचारियों से भी पूछताछ। BPSC का सर्वर रहेगा डाउन, अभ्यर्थी ना हो परेशान। भारत के विश्व कप जीतने पर BCCI करेगा इतनी कमाई। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राज्यपाल ने आरक्षण बिल को दी मंजूरी। नीतीश सरकार के द्वारा बिहार विधानमंडल के दोनों सदनों में आरक्षण बिल पेश कर बिहार में आरक्षण की सीमा 50 फीसदी से बढ़ाकर पैंसठ फीसदी करने का प्रस्ताव लाया था, जिस पर विपक्षी दल भाजपा के द्वारा भी समर्थन दिया गया था। वहीं अब दिल्ली से लौटने के बाद राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा बिहार में नए आरक्षण बिल को मंजूरी दे दी गई है। बता दें कि अब राज्यपाल के हस्ताक्षर के बाद बिहार में एससी, एसटी, ईबीसी और ओबीसी के लिए आरक्षण का दायरा बढ़ गया है। वहीं अब सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से इसको लेकर गजट का प्रकाशन किया जाएगा और गजट का प्रकाशन होते ही इस राज्य में लागू कर दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शीतकालीन सत्र में ही नई आरक्षण बिल को पास किया गया था। विधायक के अनुसार एसटी के लिए मौजूदा आरक्षण दो गुना कर दिया जाएगा, जबकि एससी के लिए इसे 16 प्रतिशत से बढ़ाकर 20 फीसदी किया जाएगा। वहीं ईबीसी के लिए आरक्षण 18 फीसदी से बढ़ाकर 25 प्रतिशत और ओबीसी के लिए आरक्षण को 12 फीसदी से बढ़ाकर 18 प्रतिशत कर दिया जाएगा। BPSC का सर्वर रहेगा डाउन, अभ्यर्थी ना हो परेशान। BPSC यानी कि बिहार लोक सेवा आयोग के सचिव रवि भूषण के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि 18 नवंबर यानी कि आज रात 8 बजे से 20 नवंबर सुबह 8 बजे तक यानी कि कुल 36 घंटे रखरखाव की वजह से BPSC का सर्वर डाउन रहेगा। वहीं 20 नवंबर के सुबह 8 बजे के बाद से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया सुचारू रूप से चलेगी। ऐसे में सर्वर डाउन रहने के दौरान अभ्यर्थी परेशान न हो। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक पांच लाख छियासठ हजार अभ्यर्थियों के द्वारा पंजीयन कराया जा चुका है और पांच लाख बावन हजार के द्वारा फी भी जमा कर दिया गया है। इसके अलावा करीब पौने चार लाख अभ्यर्थियों के द्वारा फॉर्म भी भर दिए गए हैं। मालूम हो कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 25 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। स्वास्थ्य विभाग में लगभग डेढ़ लाख पदों पर होगी बहाली। बहुत जल्द ही बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग में करीब डेढ़ लाख पदों पर बहाली होने वाली है। इसको लेकर तैयारी जारी है। बता दें कि इस बहाली को लेकर जो प्रस्ताव तैयार किया गया था उसे वित्त विभाग को भेज दिया गया है और अब बहुत जल्द ही इसे कैबिनेट में भी ले जाया जाएगा। इसके बाद बहाली की प्रक्रिया औपचारिक रूप से शुरू हो जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बहाली पर होने वाले खर्च वित्त विभाग की ओर से लिए जाते हैं। यही कारण है कि इसके प्रस्ताव को वित्त विभाग के पास भेजा गया है। मालूम हो कि वित्त विभाग की ओर से कुछ सवाल पूछे जाएंगे जिसका स्वास्थ्य विभाग की ओर से जवाब दिया जाएगा। इसके बाद वित्त विभाग की ओर से इस प्रस्ताव पर विधिवत मंजूरी दे दी जाएगी, जिसके बाद इस प्रस्ताव को कैबिनेट में ले जाया जाएगा, जहां मंजूरी मिलने के बाद बहाली की प्रक्रिया की शुरुआत हो जाएगी।
घाना की टीम ने Bihar में बाढ़ से निपटने की तकनीक को बताया world class. बीते दिन शुक्रवार को घाना का 16 सदस्यीय उच्च स्तरीय प्रतिनिधि मंडल के द्वारा योजना एवं विकास मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव के साथ बैठक की गई, जहां इन्होंने संयुक्त राष्ट्र की पहल पर कई स्थानों पर कार्यों को देखा। इसमें यूएनओ के साथ साथ जापान की अधिकारी भी शामिल थी। वहीं इस दौरान प्रतिनिधि मंडल में शामिल सदस्यों के द्वारा कहा गया कि आपदा प्रबंधन को लेकर पूर्व अनुमान पर Bihar ने बेहतर काम किया है। दरअसल उनके अनुसार घाना और Bihar में भौगोलिक समानता है। एक तरफ जहाँ Bihar बाढ़ से होने वाली क्षति से परेशान है, तो वहीं दूसरी ओर घाना भी बाढ़ से प्रभावित है। ऐसे में Bihar की तकनीक उसके लिए मददगार साबित हो सकती है। उन्होंने कहा कि Bihar ने महज दो वर्षों में ही यह मुकाम हासिल किया है। अधिकारियों ने Bihar के आपदा बाढ़ प्रबंधन तकनीक के साथ साथ मौसम पूर्वानुमान को लेकर किए गए कार्यों को लेकर विश्व स्तरीय बताया। इस बारे में योजना एवं विकास मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि Bihar ने पिछले दिनों आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में बेहतर काम किया है। यूएनओ ने भी इसकी प्रशंसा की है। उसकी पहल पर ही घाना के अधिकारी Bihar आए और घाना आपदा प्रबंधन की हमारी तकनीक से प्रभावित हुए हैं। छठ घाटों की तैयारी को लेकर DM ने दी जानकारी। आज छठ महापर्व का दूसरा दिन यानी कि खरना है। ऐसे में आज के बाद से 36 घंटे का छठ व्रतियों का निर्जला व्रत शुरू होने वाला है। बता दें कि छठ को लेकर घाटों को पूरी तरह से सजा लिया गया है, लेकिन इस बार Bihar की राजधानी पटना के घाटों का सौंदर्य देखने लायक है। DM डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि पटना के घाटों पर मानकों के अनुसार बैरिकेडिंग, नियंत्रण कक्ष, चेंजिंग रूम, प्रकाश, पब्लिक एड्रेस सिस्टम, पेयजल, शौचालय समेत सभी तरह की सुविधाएं लोगों के लिए बहाल की गई है। उन्होंने कहा कि आपदा प्रबंधन के दृष्टिकोण से भी तैराकों और बोट को तैनात किया गया है। इसके अलावा मेडिकल कैंप भी क्रियाशील रहेगा। भीड़ प्रबंधन और सुगम यातायात के लिए भी सभी तरह की तैयारियों को पूरा कर लिया गया है। विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए भी दंडाधिकारियों और पुलिस अधिकारियों की प्रतिनियुक्ति की गई है। राज्य के कई जिलों का AQI 100 के नीचे। Bihar में सुबह और शाम लोगों को ठंड महसूस होना शुरू हो गया है। हालांकि मौसम विभाग के अनुसार छठ पर्व के अवसर पर राज्य का मौसम सामान्य रहेगा। बता दें कि मौसम के साथ ही कई शहरों के हवाओं में भी बदलाव आए हैं और पहले की तुलना में काफी सुधार दिख रहा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar की राजधानी पटना का AQI दो सौ छप्पन दर्ज किया गया है। तो वहीं इसके अलावा पूर्णिया का AQI एक सौ सोलह, छपरा का AQI दो सौ पच्चीस, सिवान का दो सौ पचपन, आरा का दो सौ इकहत्तर, हाजीपुर का एक सौ छिहत्तर, गया का दो सौ तिरासी, मुजफ्फरपुर का एक सौ छियालीस, राजगीर का दो सौ तेईस और भागलपुर का AQI एक सौ बयालीस दर्ज किया गया है। मालूम हो कि कई जिलों के AQI 400 से घटकर 250 के आसपास पहुंच गए हैं। वहीं कई शहर ऐसे भी हैं जहां का AQI 100 के नीचे दर्ज किया गया है, जिनमें सहरसा का AQI निन्यानवे, किशनगंज का AQI तिरासी और सासाराम में AQI इक्यानवे दर्ज किया गया है।
बिहार प्रशासनिक सेवा के 60 अफसर के प्रमोशन पर UPSC ने लगाई मुहर। बीते दिन शुक्रवार को संघ लोक सेवा आयोग की तरफ से बिहार प्रशासनिक सेवा के 60 अफसर को भारतीय प्रशासनिक सेवा में प्रोन्नति दिए जाने पर मुहर लगा दी है। बता दें कि यह निर्णय UPSC के अधिकारियों की पटना में हुई बोर्ड की बैठक में ली गई है। इस निर्णय के तहत तीन साल के बैकलॉग को निकाला गया। मालूम हो कि बिहार में भारतीय प्रशासनिक सेवा के कुल अधिकारियों के पद तीन सौ उनसठ है। ऐसे में यह पहला मौका है जब इतनी बड़ी संख्या में बिहार प्रशासनिक सेवा के अफसर को इस में प्रोन्नति दी गई है। बता दें कि इस क्रम में वर्ष दो हज़ार बीस के लिए सत्ताईस, वर्ष दो हज़ार इक्कीस के लिए चौबीस तथा वर्ष दो हज़ार बाईस के लिए नौ अफसर को इसमें प्रोन्नति मिली है। इस संबंध में मिली जानकारी के अनुसार अगले वर्ष जनवरी में इन साठ अधिकारियों को भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी के रूप में प्रोन्नत किए जाने की अधिसूचना जारी की जाएगी। दिसंबर तक बोर्ड की बैठक की प्रोसीडिंग तैयार होगी। इसके बाद संघ लोक सेवा आयोग उनके नाम की विधिवत सूची जारी करेगा। इसके बाद राज्य सरकार का सामान्य प्रशासन विभाग इन्हें विधिवत रूप से पदस्थापित करेगा। Land for Job scam में अब रेलवे के 50 कर्मचारियों से भी पूछताछ। नौकरी के बदले जमीन घोटाले मामले में सीबीआई के द्वारा कर्मचारी मध्य पूर्व रेलवे और नालंदा एवं अंबाला डिवीजन में तैनात ग्रुप डी की नौकरी करने वाले 50 कर्मचारियों को पूछताछ के लिए बुलाया गया है। बता दें कि सीबीआई के अधिकारी विजय कुमार की ओर से सोनपुर डिवीजन के सीनियर कोचिंग डिपो इंचार्ज को खत लिखा गया है, जिसमें कहा गया है कि वह कर्मचारियों को परमिशन दे कि वह उचित दस्तावेजों के साथ दिल्ली में सीबीआई मुख्यालय आ सके। मालूम हो कि सीबीआई के द्वारा इन पचास कर्मचारियों को इक्कीस और पच्चीस नवंबर को पूछताछ के लिए बुलाया गया है। सीबीआई ने इन कर्मचारियों से कहा है कि वह अपने पूछताछ के लिए अपने शैक्षणिक रिहायशी दस्तावेज लेकर आए। इसके अलावा character certificate, Aadhaar card, PAN card और विभाग का आईडी कार्ड भी लेकर आए। मालूम हो कि इस मामले में लालू प्रसाद यादव के रेल मंत्री रहने के दौरान हुए इस घोटाले में तेजस्वी यादव, मीशा यादव समेत कई लोगों के नाम शामिल है और इस मामले की जांच ईडी और सीबीआई दोनों मिलकर कर रही है। मोबाइल पर आए लिंक को क्लिक कर खोए 16 लाख रुपए। 16 लाख रुपए की ठगी का मामला सामने आया है। दरअसल बिहार के मुजफ्फरपुर के चॉकलेट फैक्ट्री संचालक से जालसाजों के द्वारा डेबिट कार्ड चालू करने का झांसा देकर खाते से सोलह लाख आठ हजार रुपए उड़ा लिए गए। बता दें कि इस मामले को लेकर एफआईआर चंदवारा जयप्रकाश नगर के आकाश राजपाल के द्वारा नगर थाने में दर्ज कराई गई है। अभिषेक के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार ये पैसे उनकी बहन की शादी को लेकर थे जो दिसंबर में होने वाली है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार सोलह नवंबर की दोपहर को अभिषेक के मोबाइल पर एक कॉल आता है जो खुद को निजी बैंक में क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट का अधिकारी बताकर ऑनलाइन डेबिट कार्ड चालू करने के नाम पर मोबाइल पर एक लिंक भेजता है, जिसके बाद अभिषेक के द्वारा जैसे ही उस लिंक पर क्लिक किया जाता है उसके बाद एक घंटे में आठ बार में सोलह लाख आठ हजार रुपए निकल जाते हैं। मुंगेर विश्वविद्यालय इस दिन जाएंगे राज्यपाल। मुंगेर विश्वविद्यालय के सीनेट बैठक में शामिल होने के लिए बिहार के राज्यपाल सह मुंगेर विश्वविद्यालय के कुलाधिपति राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर 22 नवंबर 2023 को मुंगेर जा रहे हैं। ऐसे में उनके आगमन को लेकर तैयारियां काफी अच्छे से चल रही हैं। ऐसे में किए जा रहे तैयारियों का जायजा DM अवनीश कुमार सिंह तथा पुलिस अधीक्षक जग्गूनाथ रेड्डी जलारेड्डी के द्वारा लिया गया। वहीं इस दौरान उनके साथ कुल सचिव colonel Vijay Kumar Thakur, DSW doctor Bhavesh Chandra Pandey, JRS college के प्राचार्य doctor Devraj Suman, SDO Sanjay Kumar, SDPO Rajesh Kumar आदि भी मौजूद रहे। बता दें कि निरीक्षण के दौरान एक बैठक भी आयोजित की गई, जिसमें सुरक्षा समेत कुलाधिपति के आगमन को लेकर सुरक्षा व्यवस्था एवं कार्यक्रम स्थल की तैयारियों को लेकर चर्चा की गई। पूरे जिले में 21 से 24 नवंबर तक माले निकालेगा मजदूर किसान संघर्ष यात्रा। बीते दिन शुक्रवार को अकबरपुर प्रखंड के बड़ेव गांव में जिला सचिव भोला राम की अध्यक्षता में भाकपा माले कार्यकर्ताओं की बैठक आयोजित की गई। बता दें कि इस दौरान यह निर्णय लिया गया कि आगामी 21 से 24 नवंबर तक मोदी सरकार द्वारा लाए गए तीन कानूनों के खिलाफ तेरह माह चले किसान आंदोलन व मजदूरों को गुलाम बनाने वाली मजदूर विरोधी चार श्रम कोड के खिलाफ राज्य के पूरे जिले में भ्रमण कर संविधान बचाओ, लोकतंत्र बचाओ, राज्यव्यापी किसान मजदूर संघर्ष यात्रा किया जाएगा। वहीं राजभवन पटना के समक्ष छब्बीस अट्ठाईस नवंबर तक आयोजित होने वाले महापड़ाव में नवादा से सैकड़ों किसान मजदूर भाग लेंगे। बता दें कि इस दौरान इस बैठक में नरेंद्र प्रसाद सिंह, अजीत कुमार मेहता, सुदामा देवी, अरुण कुशवाहा, मंटू कुमार, मेवालाल राजवंशी, विनय पासवान, सुधीर राजवंशी, रमेश पासवान, श्रीकांत महतो समेत अन्य लोग मौजूद रहे। Chirag paswan की पार्टी ने महापर्व पर चलाया महाअभियान। Chirag paswan की पार्टी लोजपा रामविलास के द्वारा छठ के मौके पर भी अपने Bihar first Bihari first vision को लोगों तक पहुंचाने की मुहिम छेड़ रखी है। बता दें कि लोजपा रामविलास के प्रदेश संगठन मंत्री रविंद्र कुमार सिंह के नेतृत्व में पार्टी के कार्यकर्ता पिछले तीन दिनों से वैशाली लोकसभा क्षेत्र में Chirag paswan के Bihar first Bihari first vision को लोगों तक पहुंचाने की मुहिम चला रहे हैं, जिसके तहत बीते दिन सरैया प्रखंड के कोल्हुआ पंचायत में जनसंपर्क कर Chirag paswan के mission Bihar first Bihari first vision document के बारे में लोगों को बताया गया और उन्हें हर घर तक पहुंचाने का आह्वान किया गया। इसके साथ ही किसान चाची के नाम से चर्चित पद्मश्री राजकुमारी देवी से भी पार्टी के प्रतिनिधि मंडल के द्वारा प्रदेश संगठन मंत्री रविंद्र कुमार सिंह के नेतृत्व में मुलाकात कर उनसे लोजपा को आशीर्वाद देने का आग्रह किया गया। बता दें कि पार्टी के नेताओं के द्वारा मीनापुर प्रखंड के टेंगरारी, हरसेर, चतुर्सी, रामनगर जैसे पंचायत में भी जनसंपर्क अभियान चलाया गया। बीजेपी सांसद ने सीएम नीतीश पर साधा निशाना। पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए कहा गया कि बिहार लोक सेवा आयोग के नवनियुक्त शिक्षकों को अपना संघ या मंच बनाने से रोकने की कार्रवाई कर नीतीश कुमार राज्य में आपातकाल जैसी स्थिति बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज BPSC के शिक्षक अभ्यर्थियों और नवनियुक्त शिक्षकों के लोकतांत्रिक अधिकार कुचले जा रहे हैं। कल अन्य कर्मचारियों पर यही सख्ती होगी और फिर विपक्ष की आवाज दबाई जाएगी। BPSC नवनियुक्त शिक्षक संघ गठित करने के आरोप में मधुबनी की शिक्षिका बबीता चौरसिया की नियुक्ति आनन फानन में रद्द करना अति पिछड़ा समाज का अपमान है। सरकार को यह आदेश वापस लेना चाहिए। नीतीश सरकार के द्वारा मनीष कश्यप को फर्जी मामले में गिरफ्तार कर पहले ही अपना तानाशाही चेहरा दिखा दिया गया है। मीडिया पर सरकार विरोधी सामग्री न छापने का दबाव बढ़ता जा रहा है और अब उनके निशाने पर युवा शिक्षक है। उन्होंने कहा कि जो सरकार बालू शराब माफिया के आगे घुटने टेक चुकी है, वह आयोग की शिक्षक भर्ती परीक्षा पर सवाल उठाने वाले आधा दर्जन युवा अभ्यर्थियों को नोटिस देकर उन्हें डराना चाहती है। यदि उनमें हिम्मत है तो वह जमुई में दरोगा की हत्या के आरोपितों के नाम भी फोटो के साथ सार्वजनिक करें। भारत के विश्व कप जीतने पर BCCI करेगी इतनी कमाई। 19 नवंबर को विश्व कप 2023 के फाइनल मुकाबले में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच मुकाबला खेला जाना है। ऐसे में अगर इस मैच में भारतीय टीम की जीत होती है तो BCCI काफी कमाई कर सकती है। मालूम हो कि विश्व कप 2023 का फाइनल अगर भारतीय टीम जीत जाती है तो भारतीय टीम सारे मैच जीतने वाली चुनिंदा टीमों में शामिल हो जाएगी। बता दें कि आईसीसी ने वर्ल्ड कप फाइनल जीतने वाली टीम के लिए चालीस लाख डॉलर की प्राइज मनी रखी है। चूंकि भारतीय क्रिकेट टीम BCCI के अंडर खेलती है, इसलिए ये प्राइज मनी पहले BCCI के खाते में जाएगी। हालांकि बाद में BCCI इस प्राइज मनी को वर्ल्ड कप में खेलने वाली टीम के प्लेयर्स और कोच के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर देगी। साथ ही खिलाड़ियों के अच्छे प्रदर्शन पर वह अपनी तरफ से उन्हें बोनस भी देगी। वहीं इसके अलावा इस बार भारत ने ही वर्ल्ड कप की मेजबानी की है। ऐसे में स्पॉन्सरशिप से लेकर टिकट सेलिंग और टीवी डिजिटल राइट्स इत्यादि से होने वाली उसकी कमाई अलग होगी। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच नौ रुपए, डीजल चौरानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन आठ रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य आठ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव एक चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव छह पांच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव नौ आठ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव पांच शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव एक तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, विश्व कप 2023 के फाइनल में विजेता टीम के लिए कितनी प्राइज मनी रखी गई है? ऑप्शन ए चालीस लाख डॉलर, ऑप्शन बी अस्सी लाख डॉलर, ऑप्शन सी बीस लाख डॉलर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चालीस लाख डॉलर। अगला सवाल, Bihar राज्य में आरक्षण बिल लागू होने पर एससी का आरक्षण 16 प्रतिशत से बढ़कर कितना हो जाएगा? ऑप्शन ए चालीस प्रतिशत, ऑप्शन बी अस्सी प्रतिशत, ऑप्शन सी बीस प्रतिशत, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बीस प्रतिशत। अगला सवाल, Bihar में भारतीय प्रशासनिक सेवा के कुल अधिकारियों के कितने पद हैं? ऑप्शन ए चार सौ पाँच, ऑप्शन बी आठ सौ पंद्रह, ऑप्शन सी दो सौ नौ, ऑप्शन डी तीन सौ उनसठ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी तीन सौ उनसठ। अगला सवाल, Bihar की राजधानी पटना का आज AQI कितना दर्ज किया गया? ऑप्शन ए दो सौ इकहत्तर, ऑप्शन बी दो सौ पचपन, ऑप्शन सी एक सौ सोलह, ऑप्शन डी दो सौ छप्पन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी दो सौ छप्पन। अगला सवाल, BPSC का सर्वर कब तक डाउन रहने वाला है? ऑप्शन ए 27 नवंबर सुबह आठ बजे तक, ऑप्शन बी 20 नवंबर सुबह आठ बजे तक, ऑप्शन सी 16 दिसंबर सुबह आठ बजे तक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 20 नवंबर सुबह आठ बजे तक। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है जय अमनौर, रमन कुमार, त्रिलोकी, राजकिशोर महतो, अनवर करीम खान, उमेश सचदेव, ऋषिकेश शाह, मोटू रंगीला, नौसद अंसारी, कुंदन कुमार, रंजीत कुमार, चंदन कुमार, राजा कुमार, संतोष शर्मा, मोहम्मद शकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में छठ घाटों पर प्रशासन की ओर से की गई तैयारियों से आप संतुष्ट हैं या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।